FIRESTARTER film समीक्षा। FIRESTARTER Keith Thomas द्वारा निर्देशित 2022 की अमेरिकी science fiction horror film है, जो Scott Teems की पटकथा पर आधारित है, जो Stephen King के इसी नाम के उपन्यास पर आधारित है और इसी नाम की उन्नीस सौ चौरासी की film की रीमेक है। film में Zac Efron और Ryan Kiera Armstrong, Sydney Lemmon, Kurtwood Smith, John Beasley अपनी अंतिम film भूमिका में Michael greyeyes और Gloria reuben हैं। इसका निर्माण जेसन ब्लम और akiva goldsman ने क्रमशः अपने ब्लमहाउस प्रोडक्शंस और वीड रोड पिक्चर्स बैनर के तहत बोल्डरलाइट पिक्चर्स और नाइट प्लेटफॉर्म के साथ किया है। FIRESTARTER को संयुक्त राज्य अमेरिका में 13 मई 2022 को यूनिवर्सल पिक्चर्स द्वारा नाटकीय रूप से और पीकॉक पर स्ट्रीमिंग के माध्यम से रिलीज किया गया था। आलोचकों और दर्शकों ने film की आलोचना की, कई लोगों ने इसे उन्नीस सौ चौरासी की मूल film से कमतर माना। Armstrong को सबसे खराब अभिनेत्री के लिए गोल्डन रास्पबेरी पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया था, लेकिन उनकी कम उम्र पर विवाद के कारण इसे रद्द कर दिया गया था। फ्लैशबैक में बेबी चार्लेन चार्ली मैकगी अपने पालने में बैठती है, अनायास ही अपनी पायरोकिनेसिस शक्ति से कमरे में आग लगा देती है और अपने पिता एंड्रयू एंडी मैकगी को दहशत में डाल देती है। एक अन्य फ्लैशबैक में एक युवा एंडी और उसकी प्रेमिका विक्टोरिया विकी टॉमलिंसन एक नैदानिक परीक्षण में एक डॉक्टर से बात करते हैं, जो उन्हें समझाता है कि उन्हें प्रायोगिक रासायनिक दवा लॉट माइनस छह का इंजेक्शन लगाया जाएगा, जो गुप्त रूप से उन्हें अलौकिक शक्तियां देता है। एंडी टेलीपैथी प्राप्त करता है और विक्की टेलीकिनेसिस प्राप्त करता है। वर्तमान समय में चार्ली एक दुःस्वप्न के बाद रसोई की मेज पर बैठा है। उसके माता-पिता उसके साथ आ जाते हैं और चार्ली समझाती है कि वह किसी बुरी चीज का दमन कर रही है, उसकी शक्तियां अधिक अस्थिर होती जा रही हैं। वह बदमाशी से क्रोधित होकर बाथरूम स्टॉल में विस्फोट करने के बाद अनजाने में अपने स्कूल में हंगामा खड़ा कर देती है। एंडी को एक ग्राहक को धूम्रपान बंद करने के लिए प्रभावित करने के लिए अपनी शक्ति पुश का उपयोग करते हुए दिखाया गया है, हालांकि तनाव के कारण उसकी आंखों से खून बहने लगता है। इस बीच एक गुप्त सुविधा में वैज्ञानिक खुफिया विभाग के नेता कैप्टन जेन हॉलिस्टर चार्ली के विस्फोटों के कारण होने वाले थर्मल हस्ताक्षरों की निगरानी कर रहे हैं।
वह लॉट छह के निर्माता और परिणामी सुपरह्यूमन डॉक्टर जोसेफ वानलिस से मुलाकात करती है, जो हॉलिस्टर से चार्ली को उसकी शक्तियों के बेकाबू होने से पहले खत्म करने के लिए प्रार्थना करता है। हॉलिस्टर अपनी सहायता के लिए साथी सुपरह्यूमन जॉन रेनबर्ड को नियुक्त करती है। रेनबर्ड मैकगी के घर जाता है और विक्की का सामना करता है, जो अपनी दमित टेलीकेनेटिक शक्तियों के साथ पलटवार करने का प्रयास करता है। जैसे ही वह और एंडी घर में प्रवेश करते हैं, रेनबर्ड चार्ली को चाकू की नोक पर पकड़कर उसे मार डालता है। चार्ली की शक्तियां उस पर हावी हो जाती हैं और वह पूरे घर में आग की तेज लपटें भेजती है। एंडी और चार्ली अपने ट्रक में भाग जाते हैं। सड़क पर उनकी मुलाकात इर्व मेंडर्स नाम के एक व्यक्ति से होती है। इरव को बोस्टन ले जाने के लिए मनाने के लिए दबाव का उपयोग करने के बाद वे उसके साथ एक सवारी पर निकले और उसके घर पर रुके। जब चार्ली गलती से अपनी लकवाग्रस्त पत्नी से टकरा जाता है तो इर्व गुस्से में आ जाता है और स्वीकार करता है कि वह कभी-कभी जरूरत से ज्यादा प्रतिक्रिया करता है। इरव पूरी रात बैठकर मैकगी घर पर हुई घटना की समाचार रिपोर्ट देखता रहता है, जिसे एंडी द्वारा हत्या के रूप में दर्शाया जा रहा है। इरव और एंडी बहस करते हैं। इससे पहले एंडी इरव को समझाता है कि वह सिर्फ अपनी बेटी की रक्षा करने की कोशिश कर रहा है। चार्ली ने अपनी पत्नी के साथ टेलीपैथिक रूप से बात करने के बाद इरव से कहा कि वह उसे उस दुर्घटना के लिए माफ कर देती है जिसने उसे लकवाग्रस्त कर दिया था, जिससे वह नरम हो गया और एंडी और चार्ली की रक्षा करने का प्रयास करने लगा जब पुलिस उसकी पूर्व आपातकालीन कॉल के कारण सामने आई। रेनबर्ड झाड़ियों में दिखाई देता है, पुलिसकर्मियों को मारता है और फिर चार्ली और एंडी को लेने के लिए काले ट्रक आने से पहले इरव को घुटने में गोली मार देता है। एंडी रेनबर्ड को चकमा देने के लिए अपने धक्के का उपयोग करता है ताकि चार्ली जंगल में भाग सके। चार्ली डीएसआई में अपने सेल से अपने पिता के टेलीपैथिक संदेश का पालन करने के लिए बाइक और कपड़े चुराने से पहले अपनी अग्नि शक्तियों को सुधारने में समय बिताती है। चार्ली डीएसआई को ढूंढता है और उससे एक एजेंट का पास कार्ड लेता है, फिर उस पर हमला करने के लिए अपनी बंदूक निकालने के बाद उसे मार डालता है। वह एक बड़ी सीढ़ी का अनुसरण करके उस प्रतिबंधित क्षेत्र तक जाती है जहां उसके पिता को रखा जा रहा है।
वह अपने पिता की कांच के सामने वाली कोठरी में पहुंचती है, जिसके अंदर से हॉलिस्टर उसे कहता है कि वह उसे जलाने की कोशिश न करे, ऐसा न हो कि वह इस प्रक्रिया में अपने पिता को जला दे। एंडी चार्ली को बताता है कि उसने नहीं बल्कि रेनबर्ड ने टेलीपैथिक रूप से उसे बुलाया था। कोई और रास्ता न देखकर और यह जानते हुए कि वह जल्द ही मर जाएगा, वह उससे माफी मांगता है और फिर उसे हॉलिस्टर और खुद से शुरू करके पूरी जगह को जलाने के लिए प्रेरित करता है। अब दुष्ट चार्ली दोनों को आग लगा देता है, मानसिक रूप से सभी सुरक्षा दरवाजे खोल देता है और सुविधा के माध्यम से चलता है और सभी डीएसआई एजेंटों को मार डालता है। रेनबर्ड को तब रिहा किया जाता है जब उसकी होल्डिंग सेल अनलॉक हो जाती है। चार्ली खतरनाक सूट पहने लोगों से घिरा हुआ है जो उन्हें नुकसान पहुंचाने में असमर्थ है। जब रेनबर्ड उन्हें पीछे से गोली मारता है तो वे लोग उसे वश में करने ही वाले होते हैं। वह चार्ली के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और उसके फैसले के लिए घुटने टेक देता है। चार्ली उसे मारना शुरू कर देती है, लेकिन खुद को दर्पण में देखती है और यह महसूस करते हुए कि वह भी उसके जैसा ही एक मोहरा है, अंततः बाकी इमारत को जलाने से पहले वह उसे बचा लेती है। बाद में चार्ली को समुद्र तट पर चलते हुए देखा गया, उसके पीछे रेनबर्ड चल रहा था। कहीं नहीं जाने के कारण चार्ली रेनबर्ड को उसे ले जाने की अनुमति देता है और वे रात में एक साथ चल पड़ते हैं।